Yamraaj की मृत्यु की कहानी एक प्राचीन हिंदू पौराणिक कथा में मिलती है। यह कथा मुख्य रूप से महाभारत और पुराणों में प्रमुख रूप से प्रस्तुत है। इस कथा के अनुसार एक समय की बात है जब ब्रह्मा ने देवों के लिए मृत्यु को उत्पन्न किया। मृत्यु की उत्पत्ति के बाद लोगों की मृत्यु के लिए Yamraaj को नियुक्त किया गया। कथा के अनुसार Yamraaj अपने कार्यों को निर्ममता से और निष्काम भाव से करते थे। वे सभी जीवों को न्यायपूर्वक उनके कर्मों के अनुसार सजा देते थे। Yamraaj को मृत्यु के साथ अनन्य संबंध था और वह अपने कार्यों को निष्काम भाव से करते थे। एक दिन ब्रह्मा ने एक दिव्य यज्ञ का आयोजन किया और सभी देवताओं को आमंत्रित किया। Yamraaj भी इस यज्ञ में उपस्थित थे। इस यज्ञ में एक अनजान आदमी ने अचानक आकर यज्ञ कुंड में प्रवेश किया और अपने शत्रु को मार दिया। Yamraaj ने इसे पकड़ लिया और उसे यमलोक ले गए। Yamraaj ने उस आदमी से पूछा कि उसने इस कार्य क्यों किया। उसने कहा, मुझे अपने शत्रु ने धोखा दिया और मैंने उसे मार दिया। Yamraaj ने पूछा, तुम्हें कैसे पता चला कि तुम्हारा शत्रु ने धोखा दिया? उस आदमी ने कहा, मुझे सपने में यह सब दिखाई दिया था। Yamraaj ने यह सुनकर समझा कि यह आदमी असल में निर्दोष है, क्योंकि उसने अपने कर्मों को सपने के द्वारा नहीं, बल्कि अपने जीवन में निर्मित समय समय पर उन्हें न्यायानुसार किया। Yamraaj ने तब अपने कर्मचारियों को आदेश दिया कि उस आदमी को जन्म मृत्यु संसार में वापस भेज दिया जाए और उसे उसका पूरा जीवन सुख और समृद्धि के साथ बिताने का अवसर दिया जाए। इस कथा से सिखाया जाता है कि कर्मों का महत्व अत्यंत उच्च है और Yamraaj भी कर्मों के अनुसार ही न्याय करते हैं।